प्रभात साथियों, आप सभी का Crack Exam Online के यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आरपीएससी का जीके का पेपर करने वाले हैं, जो कि 17 अक्टूबर को यानी कल हुआ था दोस्तों। इससे संबंधित जो भी जीके के क्वेश्चन, कल्चर हिस्ट्री से संबंधित है, ज्योग्राफी से संबंधित है, जो भी करंट अफेयर के क्वेश्चन रहेंगे उनको हम करने वाले हैं। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक एंड कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है। किस लोक देवता का जन्म पूछा गया है? उंडू कश्मीर गाँव जिला बाड़मेर में हुआ है। उंडू कश्मीर गांव दे रखा है, जिला बाड़मेर के अंदर किस लोक देवता का जन्म होता है साथियों? इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर रहेगा रामदेव जी। इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर क्या रहेगा? रामदेव जी जी का जो जन्म है उंडू कश्मीर गांव जिला बाड़मेर के अंदर होता है दोस्तों। सी नंबर यानी तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट रहेगा। उंडू कश्मीर भी अपने को देखने मिलता है, उंडू कश्मीर भी कई बार ऑप्शन में कश्मीर कश्मीर ये देखने को मिलता है। तो क्वेश्चन के लिए राइट आंसर रामदेव जी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से कौन सी सैनिक छावनी राजपुताना में नहीं थी? कौन सी सैनिक छावनी है जो राजपुताना के अंदर नहीं थी साथियों? नसीराबाद, देवली और एरिनपुरा जो है ना, नसीराबाद, देवली और एरिनपुरा जो है ना वो राजपुताना के अंदर आती थी। वो क्या है? राजपुताना के अंदर आती थी। हमसे पूछा नहीं आती, इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर टोंक रहेगा। क्या रहेगा? टोंक जो थी ना दोस्तों, टोंक जो थी ना वो राजपुताना के अंदर स्थित नहीं थी। राजपुताना के अंदर कौन सी स्थित नहीं थी? टोंक नहीं थी। नेक्स्ट पे चलते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय राजपुताना के एजीजी कौन थे? दोस्तों मैंने आपको कितनी बार बोला है क्रांति वाले क्वेश्चन में एजीजी जो एक तो एजीजी ध्यान रखना, चार जो पी है ना वो मुख्य है, वो भी आप ध्यान रखना, जैसे मेवाड़ मारवाड़ के हैं वो आप सभी को ध्यान रखने हैं। राजपुताना के एजीजी पूछे गए हैं तो इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर रहेगा George Patrick Lawrence. George Patrick Lawrence अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान के एजीजी थे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। मार्च 1948 के अंदर किन राज्यों को जोड़कर मत्स्य संघ का निर्माण किया गया? ये दोस्तों हमने कल भी किया है, कल के वीडियो में भी हमने ये क्वेश्चन किया, अटेम्प्ट किया है। तो मैंने आपको बताया मत्स्य संघ का नाम जैसे ही आए ना तो आपको ए बी सी डी नाम ध्यान आना चाहिए। ए बी सी डी नाम ध्यान आना चाहिए, इसका मतलब अलवर, भरतपुर, करौली और धौलपुर। अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर। तो इस प्रकार हमारा चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट रहेगा। चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल इस क्वेश्चन के लिए राइट रहेगा। मार्च 1948 में चार राज्यों को जोड़कर मत्स्य संघ बनाया जाता है, अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली को। ये आप ध्यान रख लोगे, चार नंबर ऑप्शन हो गया। के एम मुंशी की सलाह पर, ये भी ध्यान रखना, के एम मुंशी की सलाह पर मत्स्य संघ नाम दिया गया है। ये ऐसा भी पूछा जा सकता है कि मत्स्य संघ जो नाम दिया गया है ना साथियों, वो किसकी सलाह पर दिया गया है। नेक्स्ट है, मेवाड़ क्षेत्र का कौन सा नृत्य है जो सावन भादो मास में चालीस दिन तक किया जाता है? मेवाड़ क्षेत्र का नृत्य है जो सावन भादो के अंदर किया जाता है, चालीस दिन तक किया जाता है। कितने दिन? चालीस दिन किया जाता है दोस्तों। गवरी नृत्य, गवरी नृत्य जो है ना, गवरी जो नृत्य है वो चालीस दिन के दिन तक किया जाता है सावन भादो मास के अंदर, सावन भादो के अंदर किया जाता है, चालीस दिन तक मेवाड़ क्षेत्र का नृत्य है। किस सभ्यता स्थल में उत्खनन में चांदी के आठ पंचमारक मुद्राएं मिली हैं?
सभ्यता स्थल का नाम बताना है। उत्खनन के अंदर चांदी के आठ पंचमार्क मिले हैं साथियों। इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर रहेगा बैराठ। बैराठ के उत्खनन में बैराठ के उत्खनन में चांदी के आठ पंचमारक मिले हैं। बैराठ सभ्यता के उत्खनन के अंदर हमें चांदी के आठ पंचमारक मिले हैं। राणा सांगा की मृत्यु के बाद कौन मेवाड़ का शासक बना? साथियों क्वेश्चन का आंसर देने से पहले उसको जो ऑप्शंस है ना, मैं आपको कहना चाहूँगा शांति से उनको देखना चाहिए, देख लेना चाहिए, आपको आराम से क्वेश्चन अटेम्प्ट करना चाहिए। राणा सांगा की मृत्यु के बाद कौन सा मेवाड़ का शासक बना? अब हम क्या करेंगे, राणा विक्रमादित्य टिक कर देंगे। नहीं साथियों, राणा विक्रमादित्य नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर राणा रतन सिंह ऑप्शन के अंदर है, तो आप राणा रतन सिंह करोगे। क्यों साथियों, हमने नोट्स में भी सांगा के बाद डायरेक्ट हम विक्रमादित्य ही लिखते हैं, लेकिन आपको ध्यान होना चाहिए सांगा का जो कार्यकाल है ना, सांगा का कार्यकाल की कौन सा है, पंद्रह सौ नौ से अट्ठाईस का आप सभी को पता है, पंद्रह सौ नौ से अट्ठाईस का है। और विक्रमादित्य का जो काल है ना, वो आप सभी को पता होगा कि पंद्रह सौ कब से इकतीस से पंद्रह सौ इकतीस से छत्तीस के आसपास का है। तो बीच में आप देख सकते हो यहाँ पर एक तीन साल का गैप आ रहा है, यहाँ पे अट्ठाईस है, यहाँ पर इकतीस है, तीन साल का गैप आ रहा है ना। और यहाँ पर राणा दे रखा है, अगर यहाँ पर राव रतन सिंह होता ना तो हम मान लेते कि ये ऑप्शन नहीं होता। तो अब यहाँ पर राणा रतन सिंह दे रखा है, राणा सांगा की मृत्यु के बाद बनता है राव राणा रतन सिंह। कितने टाइम के लिए साथियों, जो कि आप ध्यान रखोगे पंद्रह सौ अट्ठाईस से इकतीस तक, ये बात आपको ध्यान रखनी है। राणा रतन सिंह कब तक कब तक बनते हैं, पंद्रह सौ अट्ठाईस से इकतीस तक बनते हैं। इसलिए मैं आपसे कहना चाहूँगा क्वेश्चंस का आंसर लगाने से पहले एक बार उसको जो जो जितने ऑप्शन है ना वो उनको एक बार ज़रूर पढ़ लेना चाहिए आपको। जितने ऑप्शंस हैं उनको एक बार ज़रूर पढ़ें, फिर क्वेश्चन का आंसर दें। पंद्रह सौ अट्ठाईस से इकतीस का कार्यकाल राणा रतन सिंह का मैंने आपको बता दिया। सांगा का पंद्रह नौ सौ नौ से अट्ठाईस है, फिर राणा रतन सिंह का अट्ठाईस से इकतीस आ जाएगा और बाद में विक्रमादित्य का आएगा पंद्रह सौ इकतीस से छत्तीस। अगर साथियों क्वेश्चन में नहीं मिलता ना ऑप्शन में, अगर राणा रतन सिंह नहीं होता तो फिर हम विक्रमादित्य को टिक करते। तो आप ये अपने नोट्स में ऐड ज़रूर कर लेना। सिर्फ राजा ही इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में अन्य कोई ज़्यादा जानकारी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ हमें इनका काल व्यवस्था ध्यान रख लेना पंद्रह सौ अट्ठाईस से इकतीस की, ये सिर्फ आप थोड़ा सा ध्यान रख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मोठ ग्वार बाजरा किस प्रकार की फसलें हैं? मोठ है, ग्वार बाजरा किस प्रकार की फसलें हैं साथियों? इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर रहेगा खरीफ। मोठ ग्वार बाजरा जो है ना, मोठ ग्वार बाजरा खरीफ की फसलें हैं, खरीफ की फसलें हैं। राज्य के तपेदिक टीबी रोगियों का वित्तीय पोषण और शैक्षणिक सहायता के लिए प्रदान करने के लिए राजस्थान सरकार ने निम्नलिखित में से कौन सी योजना शुरू की है? तपेदिक टीबी के रोगियों के लिए वित्तीय पोषण शैक्षिक सहायता करने के लिए राजस्थान सरकार ने योजना शुरू की है और उस योजना का नाम हमको बताना है। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट रहेगा, राजस्थान निश्चय संबल योजना। राजस्थान निश्चय संबल योजना टीबी के रोगियों को वित्तीय पोषण और सहायता देने के लिए है। राजस्थान निश्चय संबल योजना वित्तीय पोषण और शैक्षणिक सहायता राजस्थान के टीबी रोगियों को प्रदान करने के लिए शुरू की गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशु गणना 2019 के अनुसार राजस्थान की कुल पशुधन जो है जन कितना है? पशु गणना 2019 के अनुसार बताना है राजस्थान के अंदर कुल पशुधन कितना है। दोस्तों इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर रहेगा पाँच सौ अड़सठ पॉइंट जीरो एक lakh, five six eight point zero one lakh इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है। राजस्थान में पशु गणना के अनुसार पाँच सौ अड़सठ पॉइंट जीरो एक लाख पशु है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। राजस्थान में, राजस्थान देश में कच्चे तेल का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। राजस्थान जो है ये भी ध्यान रखेंगे, देश में कच्चे तेल का क्या है, दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। देश में राज्य का कुल कच्चे तेल का उत्पादन कितना होता है? देश में राज्य का कुल, देश में बताया पूछना बताना आपको कुल कच्चे तेल का उत्पादन कितना होता है दोस्तों, बीस प्रतिशत से अधिक। कितना हो रहा है? बीस प्रतिशत से अधिक। एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट रहेगा, बीस प्रतिशत से अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन्वेस्टमेंट राजस्थान 2022 सम्मेलन का आयोजन किया गया है। इन्वेस्टमेंट राजस्थान 2022 का सम्मेलन का आयोजन किया गया है साथियों, कहाँ पर किया गया है? जयपुर के अंदर। कहाँ पर किया गया है? जयपुर के अंदर किया गया। इन्वेस्टमेंट राजस्थान 2022 का सम्मेलन का आयोजन किया गया है और जयपुर के अंदर ये किया गया है साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। राजगढ़ अजमेर, राजगढ़ जो अजमेर में है, देवगढ़ उदयपुर के अंदर है, किसके निक्षेपों के लिए जाने जाते हैं? राजगढ़ अजमेर और देवगढ़ उदयपुर। आपसे यहाँ पर पूछना चाहता है यहाँ पर कौन सा खनिज, यहाँ पर क्या चीज़ें निकलती है वो पूछना निक्षेपों के लिए, तो यहाँ पर निकलता है साथियों पन्ना। एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट रहेगा। राजगढ़ अजमेर से, देवगढ़ उदयपुर से पन्ना निकलता है। राजगढ़ अजमेर से, देवगढ़ उदयपुर से पन्ना निकलता है साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। राजस्थान सरकार द्वारा किस वर्ष राजस्थान स्टेट ओपन स्कूल, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, state open school, state open school की स्थापना की गई है। इसके लिए राइट आंसर रहेगा दो हज़ार पाँच। दो हज़ार पाँच के अंदर राजस्थान स्टेट ओपन स्कूल की स्थापना की गई है। दो हज़ार पाँच के अंदर राजस्थान स्टेट ओपन स्कूल की स्थापना की गई है साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ग्रामीण गौरव पथ फ्लैगशिप योजना का उद्देश्य डैश निर्माण करना है। ग्रामीण गौरव पथ फ्लैगशिप योजना का उद्देश्य खालिस्तान निर्माण करना है। क्या रहेगा इसके लिए राइट आंसर? ग्राम पंचायत मुख्यालय में सीमेंट कंक्रीट की सड़कों का निर्माण करना। ग्राम पंचायत, दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। ग्राम पंचायत मुख्यालय में सीमेंट कंक्रीट की सड़कों का निर्माण करना, दो नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल राइट रहने वाला है। राजस्थान सरकार ने किस जिले में एक पैरा स्पोर्ट्स अकादमी स्थापित करने का निर्णय लिया है? राजस्थान सरकार ने किस जिले में एक पैरा स्पोर्ट्स अकादमी स्थापित करने का निर्णय लिया है? इस क्वेश्चन के लिए हमारा राइट आंसर जो रहने वाला है जोधपुर। जोधपुर के अंदर जो राजस्थान सरकार है पैरा स्पोर्ट्स अकादमी का स्थापना करेगी। जोधपुर के अंदर पैरा स्पोर्ट्स अकादमी की स्थापना करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदियों का उद्गम राजस्थान से नहीं हुआ है? नदियां दे रखी है और उनका उद्गम राजस्थान से नहीं होता है, आपको यहाँ पर बताना है। साथियों आप सभी को पता होगा चंबल, चंबल का उद्गम होता है एमपी से, पश्चिमी बनास दे रखी है, पश्चिमी बनास का जो उद्गम है वो है सिरोही। पश्चिमी बनास का उद्गम जो हो रहा है सिरोही के अंदर हो रहा है। माई का उद्गम मेहंद झील, आप ध्यान रखोगे मेहंद झील, ये भी कहाँ है? मध्य प्रदेश, एमपी से इसको हो रहा है। साबरमती, साबरमती का आपको पता होगा उदयपुर। आप ध्यान रखोगे चंबल एमपी से हो रही है, पश्चिमी बनास सिरोही से है, माही मेहंद झील एमपी से और साबरमती उदयपुर से। यानी एक तो हमारा आ जाएगा ए नंबर ऑप्शन, एक आ जाएगा हमारा सी नंबर ऑप्शन, जिनका उद्गम जो है राजस्थान में नहीं हो रहा है। ए और सी क्वेश्चन के लिए बिल्कुल राइट रहने वाला है, यानी तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। चंबल का नहीं हो रहा है, माही का नहीं हो रहा है, ये दोनों ऑप्शन टिक हो जाएंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से राजस्थान में कौन से टाइगर रिजर्व है? आपको राजस्थान के टाइगर रिजर्व दे रखे हैं, बताने कौन कौन से राजस्थान के अंदर मिलते हैं। सरिस्का टाइगर रिजर्व है, रामगढ़ विषधारी हाल में बना है, कल का वीडियो में क्वेश्चन भी था, ये भी हो जाएगा। रणथंभौर ये भी है, मुकुंदरा हिल्स ये भी है। सरिस्का, रामगढ़ विषधारी, रणथंभौर, मुकुंदरा, ये सभी के सभी टाइगर रिजर्व ही हैं साथियों। A B C D question के लिए बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, यानी क्वेश्चन के लिए राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा। एक नंबर जो टाइगर रिजर्व दे रखे हैं ना, सरिस्का, रामगढ़ विषधारी, रणथंभौर, मुकुंदरा, ये सभी के सभी टाइगर रिजर्व हैं। चलते हैं नेक्स्ट। राजस्थान सरकार ने शहरी क्षेत्रों में रहने वाले जरूरतमंद लोगों को प्रतिवर्ष सौ दिन का रोजगार प्रदान करने के लिए कौन सी योजना आरंभ की है? राजस्थान सरकार ने शहरी क्षेत्रों में जो लोग रह रहे हैं उनको जरूरतमंद लोगों को प्रतिवर्ष सौ दिन का क्या रोजगार दिया जाएगा, कौन सी योजना, योजना का नाम क्या है? इसके लिए राइट आंसर रहेगा इंदिरा गांधी शहरी रोजगार योजना। चार नंबर ऑप्शन राइट रहेगा साथियों, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार योजना। इंदिरा गांधी शहरी रोजगार योजना के तहत सौ दिन का रोजगार दिया जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट है, ये क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे लिख देता हूँ दोस्तों। घोड़े की नाल का लिखा हुआ है यहाँ पे, घोड़े की नाल की, घोड़े की नाल की आकृति वाली रामगढ़ पहाड़ी, घोड़े की आकृति वाली रामगढ़ पहाड़ी, ये ध्यान रखोगे कहाँ स्थित है आपको बताना है। राजस्थान में घोड़े की नाल की आकृति वाली रामगढ़ पहाड़ी राजस्थान में कहाँ स्थित है? एक नंबर ऑप्शन है मुकुंदरा की पहाड़ियाँ, दो नंबर ऑप्शन है शाहाबाद उच्च भूमि। तो दोस्तों जो इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर रहेगा ना वो शाहाबाद उच्च भूमि रहेगा। एक हमको दे रहा है डंग गंगधर प्रदेश, डंग गंगधर प्रदेश ये दे रखा है। इसके लिए राइट आंसर एक हमको गोडवार प्रदेश भी दे रखा है। ये जो लास्ट ऑप्शन है ना वो गोडवार प्रदेश है। क्वेश्चन के लिए राइट आंसर रहेगा शाहाबाद उच्च भूमि। क्या राइट आंसर रहेगा? शाहाबाद उच्च भूमि। शाहाबाद उच्च भूमि जो है ना बारह के अंदर है दोस्तों, और रामगढ़ की नाल की आकृति, सॉरी घोड़े की नाल की आकृति की पहाड़ियां जो रामगढ़ पहाड़ी राजस्थान के बारह में शाहाबाद के अंदर, जो शाहाबाद की पहाड़ियां बोल दो बारह के अंदर है साथियों। इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर शाहाबाद उच्च भूमि रहने वाला है। शाहाबाद उच्च भूमि इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर रहने वाला है।
गोडवार प्रदेश आप सभी को पता होगा, जैसे यहाँ पे गोडवार प्रदेश लिखा हुआ है, गोडवार प्रदेश में लूणी बेसिन आ जाएगा दोस्तों। गोडवार प्रदेश में कौन सा आ जाएगा? लूणी बेसिन आ जाएगा। इसके अलावा आप जालोर वाला जो क्षेत्र है, जालोर पाली वाला क्षेत्र, वो ध्यान रख सकते हो, जालोर पाली वाला क्षेत्र हो जाएगा। डंग गंगधर, डंग गंगधर लिखा हुआ है, डंग गंगधर कहाँ पर है? गंगधर मैंने आपको साथियों बताया था, क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया है, ये आ जाएगा झालावाड़ के अंदर। डंग गंगधर कहाँ पर आ जाएगा? झालावाड़ के अंदर हो जाएगा। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि हमारा आज का अंतिम क्वेश्चन है। वीडियो आपको कैसा लगा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक एंड कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा है। जो साथी चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आपको जो भी हमारे लेटेस्ट नोटिफिकेशन हो वो मिलते रहें। अगर आपने शॉर्ट नोट्स वाली वीडियो नहीं देखे हैं तो वो आप जाकर देख सकते हो। हमने आर एस एस एम बी के भी प्रीवियस ईयर पेपर करवा रखे हैं, वो भी आप जाकर देख सकते हो। 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षर जनसंख्या निम्नलिखित में से किन जिलों में पाई जाती है? 2011 की जनगणना के अनुसार हमसे पूछा गया है सर्वाधिक साक्षरता जनसंख्या निम्नलिखित में किन जिलों में पाई जाती है। अब आपको जिलों का पता होना चाहिए दोस्तों। हम सभी को पता है कि कोटा में सबसे ज़्यादा है, तो जहाँ जहाँ कोटा आ रही है वो ऑप्शन हम देखेंगे। जयपुर, अलवर, जोधपुर, ये ऑप्शन आप काट दो। जयपुर, कोटा, जोधपुर, ये एक बार ये ऑप्शन देख लो। कोटा, जयपुर, ये वाला काट दो। अब दो में देखो दोस्तों, जयपुर जयपुर दो में आ रहा है, कोटा कोटा आ रहा है। अब आपको पता होना चाहिए झुंझुनू की कितनी है। झुंझुनू की जो है ना साथियों, अब हम देख लेते हैं किसकी कितनी आएगी। क्वेश्चन के लिए जो राइट आंसर आएगा वो आएगा सी, जयपुर झुंझुनू कोटा, जयपुर झुंझुनू कोटा ही आएगा। तीन नंबर ऑप्शन राइट रहेगा साथियों। अब आप ध्यान रखो जो कोटा है उसकी है 76.6%, साक्षरता कितनी है 76.6%। झुंझुनू की जो है ना साथियों वो है चौहत्तर परसेंट, कितनी है चौहत्तर परसेंट है। और जयपुर जो है उसकी है पचहत्तर पॉइंट पाँच, पचहत्तर पॉइंट पाँच, जयपुर की पचहत्तर पॉइंट पाँच, झुंझुनू की चौहत्तर और कोटा की छिहत्तर पॉइंट छः परसेंट है। क्वेश्चन के लिए हमारा जो राइट आंसर रहने वाला है तीन नंबर ऑप्शन रहेगा, जयपुर झुंझुनू कोटा। आज के लिए इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट कर कर जरूर बताएं। धन्यवाद साथियों।